तिहत्तर साल की एक बूढ़ी महिला, तिहत्तर साल की महिला के साथ क्या होता है तो तिहत्तर साल की महिला को टांग कर वो जहां सो रही थी उससे सौ मीटर की दूरी पर ले जाया जाता है। और इसके बाद जब महिला का बॉडी बरामद होता है तब महिला जिंदा नहीं थी, उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था। हमने रिपोर्ट पढ़ा अमर उजाला का, जिसमें कहा गया कि रिपोर्टर जब बता रहा था तो बताते वक्त रिपोर्टर रोने लगा कि उस महिला के प्राइवेट पार्ट में पहले पाइप डाला गया और उसके बाद पाइप को डालकर उसमें घुमाया गया। यह सब कुछ बताते हुए या पढ़ते हुए आप सो-, आप सोचिए एक बार तो आपका रोमा खड़ा हो जाएगा। यह सब कुछ इसी राजधानी Patna में हुआ है। Patna का फुलवारी शरीफ इलाका, जहां पर तिहत्तर साल की महिला के साथ ऐसा हुआ कि वहां पर जो कोई जाता है, कहानी सुनता है, वो वहां से रोते हुए वापस लौटता है। आगे फुलवारी शरीफ में जो हुआ है एक एक जानकारी आपको देंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले अमर उजाला ने अपनी रिपोर्ट में क्या लिखा है यहां पर पढ़िए। हम शर्मिंदा हैं, Patna में तिहत्तर साल की बुजुर्ग के साथ ऐसा किया गया, इसके लिए अमर उजाला ने लिखा है कि हम शर्मिंदा हैं। इसके आगे का लाइन पढ़िए कि जननांग में पाइप डाला, अंग अंग छत बिछत। मतलब कि पाइप डाला गया, अंदर रिपोर्ट में हमने पढ़ा कि पाइप को घुमाया गया। आप सोचिए कि उस वक्त पर मनोस्थिति क्या रही होगी कि पाइप को डाला गया और उसके बाद उसमें भी दरिंदगी की गई। मतलब कि एक दरिंदगी तो पहले की ही गई, उसके बाद फिर दरिंदगी, और आप कहिए कि एकदम दैत्य समान उस वक्त मानसिकता होगी। अब पूरी कहानी क्या है तो फुलवारी शरीफ में एक महिला अपने घर के बथानी में, मतलब कि जिसको जहां पर बथान जो होता है वहां पर सो रही थी। उम्र तिहत्तर साल, तिहत्तर साल की महिला के साथ ऐसा कुछ होगा किसी ने कल्पना तक नहीं की। अब होता क्या है तो उस महिला को कुछ लोग टांग कर लेकर वहां से सौ मीटर दूर एक आम का पेड़ था, उस पेड़ के नीचे ले जाते हैं। इसके बाद महिला जब मिलती है तब महिला इस दुनिया में नहीं थी। बताया गया कि ईंट पत्थर से महिला का एक एक अंग कूच दिया गया था। अब महिला के साथ उसके पहले जो हुआ उसकी कहानी सुनाते हुए लोग रोने लगते हैं। लोग बताते हैं कि ऐसी वहां पर विभत्स घटना हुई है कि उसके बारे में कोई कल्पना नहीं कर सकता। हमने पढ़ा उसके बारे में, वहां पर बताया गया था कि जब उन्होंने शरीर छोड़ा था तो उस तिहत्तर वर्षीय बुजुर्ग महिला के शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था। सारा का सारा कपड़ा उन्होंने हटा दिया था और दरिंदों ने उसी हालत में उस महिला को छोड़ दिया।
फिलहाल इस महिला को लेकर बिहार पुलिस कह रही है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट का हम इंतजार कर रहे हैं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगा उसके बाद आगे की जांच करेंगे। लोग कह रहे हैं कि सब कुछ आंख से दिख रहा है, अब पुलिस को और क्या रिपोर्ट चाहिए? क्या पुलिस जांच शुरू नहीं कर सकती? क्या पुलिस वहां पर दिन भर रहने वाले नशेड़ियों से पूछताछ नहीं कर सकती? वहां की महिलाएं बताती हैं कि दिन भर यहां पर गांजा पीने वाले, दारू पीने वाले, स्मैक पीने वाले जो गंजेड़ी हैं, नशेड़ी हैं, वो इकट्ठा रहते हैं और उनमें से ही किसी ने ऐसा किया है। और इस बात पर हमने रिपोर्ट में पढ़ा कि गांव का एक एक आदमी कहता है कि उनका ही काम है। लेकिन आप सोचिए कि 73 साल की महिला के साथ जो किया गया उसके बारे में सुनकर ही सिहरन पैदा हो जाती है। 73 साल की महिला के साथ कोई ऐसा करने के बारे में सोच कैसे सकता है? और आप सोचिए कि अगर 73 वर्षीय महिला के साथ ऐसा होता है तो इस समाज को आप सोचिए कि यह समाज कहाँ जा रहा है। बाकी अब आगे पुलिस जांच करेगी, पुलिस क्या कुछ पता लगा पाती है, क्या कुछ कहती है, आगे जो भी नई जानकारी, जो भी नया और अपडेट निकल कर सामने आएगा, सब कुछ Janta Junction आप तक पहुंचाएगा। आप हमारे साथ तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। अंत में हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है, आप Janta Junction देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।